परिचय। पंसारी साइना की माँ को सामान और उसका दो सौ अड़तालीस रुपए का बिल देता है। साइना की माँ जल्दी से बिल का जोड़ करती हैं और पंसारी को तीन सौ रुपए दे देती हैं। पंसारी तुरंत ही उन्हें बावन रुपए वापस कर देता है। साइना को आश्चर्य होता है कि आखिर बड़े लोग बड़ी संख्याओं का जोड़ व घटा इतनी जल्दी कैसे कर लेते हैं। बच्चों, इस अध्याय में आप दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना जानेंगे। आओ सीखें। दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समूह बनाकर तथा हासिल लगाकर जोड़ना। दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समूह बनाकर तथा ऋण लगाकर घटाना। एक अंक वाली संख्याओं का जोड़। आओ एक अंक वाली संख्या के जोड़ से प्रारंभ करते हैं। पाँच जमा सात बराबर बारह होता है। पाँच जमा छह जमा चार बराबर पंद्रह होता है। मीता के पास सात चॉकलेट हैं। वो सात चॉकलेट और खरीद लेती है। अब उसके पास कुल कितनी चॉकलेट्स हैं? सात जमा सात बराबर चौदह। जी हाँ, मीता के पास अब चौदह चॉकलेट हैं। माधव के पास आठ शर्ट हैं। उसके चाचा उसे दो शर्ट और दे देते हैं। अब उसके पास कुल कितनी शर्ट हैं? आठ जमा दो बराबर दस। जी हाँ, माधव के पास कुल दस शर्ट हैं। दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समूह बनाकर या बिना बनाए उन्हें जोड़ना। दस से लेकर निन्यानवे तक के बीच की सभी संख्याएँ दो अंकों वाली संख्याएँ कहलाती हैं। आओ अब दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ते हैं। दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने के क्रम में हम पहले इकाई के स्थान वाले अंक को और उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को जोड़ते हैं। आओ दो अंकों वाली संख्याओं के जोड़ को ठीक से समझने के लिए संख्या चौदह तथा संख्या तेईस को जोड़ते हैं। इकाई के अंक वाले स्थान पर चार तथा तीन अंक हैं। चार जमा तीन बराबर सात। दहाई के अंक वाले स्थान पर एक तथा दो अंक हैं। एक जमा दो बराबर तीन। इसीलिए चौदह जमा तेईस बराबर है सैंतीस के।
हम दो अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समूह बनाकर भी जोड़ सकते हैं। आओ देखें कैसे। 16 जमा बाईस कितने होते हैं? जी हाँ, 16 को 10 जमा छह भी लिखा जा सकता है। 22 को 20 जमा दो भी लिखा जा सकता है। अतः 6 जमा दो बराबर आठ है। 10 जमा बीस बराबर तीस है और तीस जमा आठ बराबर अड़तीस है। इस प्रकार सोलह जमा बाईस बराबर अड़तीस हुआ। हासिल लगाकर दो अंकों वाली संख्याओं का जोड़। दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने की दूसरी विधि हासिल विधि है। आओ इसे एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। उनतीस जमा चवालीस कितने होते हैं? इकाई के अंक वाले स्थान पर नौ तथा चार अंक हैं। नौ जमा चार बराबर तेरह हैं। इकाई के स्थान पर तीन अंक लिखते हैं और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं। दहाई के स्थान के लिए कुल अंक एक, दो तथा चार हैं। अतः एक जमा दो जमा चार बराबर सात है। इस प्रकार उनतीस जमा चवालीस बराबर तिहत्तर हुआ। तीन अंकों वाली संख्याओं का जोड़। सौ से नौ सौ निन्यानवे तक की संख्याएँ तीन अंक वाली संख्याएँ कहलाती हैं। दो तीन अंक वाली संख्याओं को जोड़ने के क्रम में हम पहले इकाई के स्थान वाले अंक को जोड़ते हैं। उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को और अंत में सैकड़े के स्थान वाले अंक को जोड़ते हैं। आओ तीन अंक वाली संख्याओं के जोड़ को ठीक से समझने के लिए हम संख्या 143 व दो सौ चौवन को जोड़ते हैं। इकाई के स्थान पर तीन तथा चार अंक हैं। तीन जमा चार बराबर सात होता है। दहाई के स्थान पर चार तथा पाँच अंक हैं। चार जमा पाँच बराबर नौ होता है। सैकड़े के स्थान पर एक तथा दो अंक हैं। एक जमा दो बराबर तीन होता है। इस प्रकार 143 जमा दो सौ चौवन बराबर तीन सौ सत्तानवे है। आओ हासिल की सहायता से दो तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना सीखते हैं। 423 जमा दो कितने होते हैं? इकाई के स्थान पर तीन तथा सात अंक हैं। तीन जमा सात बराबर दस होता है। इकाई के स्थान पर शून्य लिखते हैं और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं। दहाई के स्थान पर एक, दो तथा आठ अंक हैं। एक जमा दो जमा आठ बराबर ग्यारह प्राप्त होता है। दहाई के स्थान पर एक लिखते हैं और एक अंक को सैकड़े के स्थान पर ले जाते हैं। सैकड़े के स्थान पर एक, चार तथा दो अंक हैं। एक जमा चार जमा दो बराबर सात होता है। इस प्रकार 423 जमा दो सौ सत्तासी बराबर 710 है। एक अंक वाली संख्याओं को घटाना। आओ अब घटाने की ओर बढ़ते हैं। हम एक अंक वाली संख्याओं के घटाने से प्रारंभ करते हैं। रजत भूखा है। उसकी माँ उसे चार चपातियाँ देती हैं। वह तीन खा लेता है। अब कुल कितनी चपातियाँ बचती हैं? आइए देखें। तीन को चार से घटा करने पर एक प्राप्त होता है। अतः रजत के पास एक चपाती बचती है। प्रिया की माँ उसके लिए गणित की बारह नोटबुक लाई। उनमें से वो सात प्रयोग कर चुकी है। अब कुल कितनी नोटबुक और बची हैं? आइए देखें। सात को बारह से घटा करने पर पाँच प्राप्त होता है। अतः प्रिया के पास पाँच नोटबुक बचती हैं। दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समूह बनाकर या बिना बनाए उन्हें घटाना। आओ अब हम दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना सीखते हैं। 25 घटा बारह कितने होते हैं? पहले हम इकाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं। आइए देखें, दो को पाँच से घटा करने पर तीन प्राप्त होता है। इसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं। एक को दो से घटा करने पर एक प्राप्त होता है। इस प्रकार से 25 घटा बारह बराबर तेरह प्राप्त होगा। चौंतीस घटा नौ कितने होते हैं? संख्या चौंतीस में तीन दहाई व चार इकाई है और हम इसमें से नौ इकाई घटाना चाहते हैं, क्योंकि चार इकाई में से नौ इकाई नहीं घटाई जा सकती है। इसीलिए हम एक दहाई को दस इकाई में परिवर्तित कर देते हैं।
अब हमारे पास दो दहाई तथा चौदह इकाई हैं। हम चौदह इकाई से नौ इकाई घटा सकते हैं। अतः अब हमारे पास पाँच इकाई और दो दहाई शेष बचते हैं। इस तरह से चौंतीस घटा नौ पच्चीस प्राप्त होता है। चौवन घटा अट्ठारह कितने होते हैं? चलिए देखते हैं। संख्या चौवन में से पाँच दहाई और चार इकाई हैं। हम आठ इकाई घटाना चाहते हैं। हम एक दहाई को दस इकाई में परिवर्तित कर लेते हैं। अब हमारे पास चौदह इकाई और चार दहाई हैं। हम चौदह इकाई में से आठ इकाई घटाते हैं। हमारे पास छह इकाई बचती हैं। अब हम चार दहाई में से एक दहाई हटाते हैं तो हमारे पास तीन दहाई बचती हैं। इस प्रकार चौवन घटा अट्ठारह बराबर छत्तीस प्राप्त होता है। ऋण देकर और बिना दिए दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ, अब हम ऋण की सहायता से दो अंकों वाली संख्याओं को घटाते हैं। पैंसठ घटा सत्ताईस कितने होते हैं? क्योंकि पाँच अंक सात से कम है, इसलिए दहाई के स्थान वाली संख्या से एक अंक ऋण लेते हैं, जिससे अंक पाँच अब पंद्रह बन जाता है, जो कि सात से बड़ा है। अतः पंद्रह घटा सात बराबर आठ प्राप्त होता है, क्योंकि दहाई के स्थान का छह अंक इकाई के स्थान के पाँच अंक को एक ऋण देता है, इसीलिए अब वो पाँच हो जाता है। पाँच घटा दो बराबर तीन प्राप्त होता है। अतः पैंसठ घटा सत्ताईस बराबर अड़तीस प्राप्त होता है। अनुज की माँ ने उसे पचास रुपए दिए। उसने क्रिसमस के उत्सव पर छत्तीस रुपए खर्च कर दिए। अब उसके पास कितने रुपए बचे हैं? उत्तर पाने के लिए हम पचास में से छत्तीस घटाते हैं। शून्य अंक छह से छोटा है। वो पाँच अंक से एक ऋण लेता है और दस हो जाता है। दस घटा छह बराबर चार प्राप्त होता है। पाँच अंक एक अंक ऋण देकर चार हो जाता है। अतः चार घटा तीन बराबर एक प्राप्त होगा। अर्थात पचास घटा छत्तीस बराबर चौदह प्राप्त होता है।
अनुज के पास अब चौदह रुपए शेष बचे हैं। ऋण देकर और बिना दिए तीन अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ अब तीन अंक वाली संख्याओं को घटाते हैं। तीन सौ चौंसठ घटा दो सौ इकतालीस कितने होते हैं? चलिए देखते हैं। सबसे पहले चार में से एक घटाते हैं, जिससे तीन प्राप्त होता है। फिर छह में से चार घटाने पर दो और फिर तीन में से दो घटाने पर एक प्राप्त होता है। अतः तीन सौ चौंसठ में से 241 घटाने पर हमें 123 प्राप्त होता है। सात सौ चौवन घटा 227 कितने होते हैं? चलिए देखते हैं। चार अंक पाँच से ऋण लेकर चौदह हो जाता है। अतः चौदह में से सात घटाने पर सात मिलता है। अब पाँच अंक एक अंक ऋण देकर चार हो जाता है। अतः चार घटा दो बराबर दो प्राप्त होगा और सात में से दो घटाने पर पाँच प्राप्त होता है। इसलिए सात सौ चौवन में से दो सौ सत्ताईस घटाने पर हमें पाँच सौ सत्ताईस प्राप्त होगा। हमने क्या चर्चा की? हम दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समूह बनाकर तथा हासिल की सहायता से जोड़ सकते हैं। हम दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समूह बनाकर तथा ऋण की सहायता से घटा सकते हैं।